सो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सप्लीमेंट्स के ऊपर। असल में कुछ टाइम पहले मैं अपने एक कॉलेज फ्रेंड से मिला। वो बंदा जिम के लिए काफ़ी ज़्यादा पैशनेट था। मिलने के बाद वो मुझसे बोलता है कि भाई जिम तो ठीक चल रही है, बट सप्लीमेंट्स ख़रीदने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ रही है। उसकी ये बात सुनकर मुझे लगा कि मुझे एक बजट सप्लीमेंट्स के ऊपर वीडियो बनानी चाहिए, ताकि जो मेरे भाई सप्लीमेंट्स परचेज़ नहीं कर पा रहे उनकी थोड़ी हेल्प हो सके। आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन बजट सप्लीमेंट्स बताऊंगा जो इतने चीप हैं कि आप इजीली उनको परचेज़ कर सकते हैं, जिनकी मंथली कॉस्ट आपको तेरह सौ रुपये से भी कम की पड़ेगी। मैं भी एक स्टूडेंट हूँ और ये बात मैं बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ कि स्टूडेंट लाइफ में इनकम का कोई सोर्स नहीं होता, और अगर जिम कर रहे हो तो सप्लीमेंट्स खरीदने के लिए पैसे का जुगाड़ भी नहीं हो पाता, उसका जुगाड़ भी पॉकेट मनी को बचा कर करना पड़ता है। काफ़ी सारे लोग फालतू के सप्लीमेंट्स में अपना पैसा वेस्ट कर देते हैं, जैसे बी सी डब्ल्यू एक्सेट्रा। तो मैं उनको बता दूं कि स्टार्टिंग में बी सी डब्ल्यू की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, आप उसमें अपना पैसा बिल्कुल भी वेस्ट ना करें। मैं जो आपको तीन सप्लीमेंट्स बताने वाला हूं उसमें से पहला सप्लीमेंट है whey protein. ये है न्यूट्रा वे का whey protein. इससे अच्छा प्रोटीन इंटेक के लिए कुछ भी नहीं है। ये whey protein प्रोटीन का काफ़ी सस्ता और काफ़ी अच्छा सोर्स है। ये पैकेट मेरे को बारह सौ रुपये के आसपास पड़ा, जिसमें मेरे को 33 सर्विंग्स मिली। ये पैकेट लगभग एक महीने चल जाता है। इसके एक स्कूप में आपको 24 ग्राम प्रोटीन मिलता है, जो आप पोस्ट वर्कआउट मील में एक स्कूप डालकर पी सकते हैं। अगर बात करें इसके फ़ायदे की तो ये काफ़ी ज़्यादा चीप है। अगर 24 ग्राम प्रोटीन आप किसी और सोर्स से लेने जाओगे तो वो आपको काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ेगा। अगर हम बात करें चिकन या फिर पनीर की, तो अगर आप उसमें 24 ग्राम प्रोटीन लेते हो तो वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ता है whey protein के कंपैरिजन में। इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप whey protein को प्रेफर करें। न्यूट्रावे का ये प्रोटीन काफ़ी सस्ता और अच्छा है। इस रेंज के काफ़ी सारे प्रोटीन मैंने ट्राई किए हैं। मुझे ये प्रोटीन उनमें से सबसे ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि इसकी मिक्सेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। एक बात और, ये प्रोटीन अनफ्लेवर्ड है। अगर आप फ्लेवर्ड प्रोटीन चाहते हैं तो उसके लिए आपको 400 से 500 रुपये ज़्यादा खर्च करने होंगे। इसीलिए मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप अपने एक्स्ट्रा पैसे इसमें वेस्ट ना करें। अगर आप इसी को फ्लेवर्ड बनाना चाहते हैं तो आप इसमें टू स्पून्स कोको पाउडर की डाल सकते हैं, जिससे ये शेक चॉकलेटी हो जाएगा और पीने में आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। मैं भी खुद ऐसा ही करता हूँ। आप इसे दूध या पानी किसी में भी मिक्स करके ले सकते हैं, जैसा आपको सूटेबल लगे। दूसरा सप्लीमेंट जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं वो है creatine monohydrate.
ये Creatine न्यूट्रावे कंपनी का है। इस ब्रांड के प्रोडक्ट्स मुझे स्पेशली काफ़ी ज़्यादा पसंद हैं क्योंकि ये बजट फ्रेंडली हैं और जेन्युइन प्रोडक्ट्स हैं। अगर आप इन प्रोडक्ट्स को बाय करना चाहते हो तो आप इसकी साइट पर जाकर या इसके ऐप से बाय कर सकते हो, क्योंकि इसकी साइट पर ही आपको जेन्युइन और ऑथेंटिक प्रोडक्ट्स मिलेंगे। Creatine बेसिकली हम मसल स्ट्रेंथ को इंक्रीज़ करने के लिए यूज़ करते हैं। आप इसका एक स्कूप pre-workout या पोस्ट वर्कआउट कभी भी ले सकते हो। अगर आप इसका एक स्कूप डेली लेते हो तो आपकी मसल स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है जब आप हैवी सेट लगाते हो। अगर हम बात करें इसके प्राइस की तो ये पैकेट मेरे को साढ़े तीन सौ से चार सौ के आसपास पड़ा है, जिसमें 83 सर्विंग्स हैं, यानी ये पैकेट लगभग तीन महीने चल जाएगा। अगर मैं इस पैकेट की मंथली कॉस्ट की बात करूं तो ये पैकेट लगभग एक सौ तैंतीस रुपये के आसपास पड़ जाएगा। इस हिसाब से ये पैकेट काफ़ी ज़्यादा चीप है, आप इजीली इसको परचेज़ कर सकते हो। अगर आप जानना चाहते हो कि Creatine कैसे वर्क करता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो, मैं इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा। अब जो तीसरा सप्लीमेंट है, मैं उसके बारे में नहीं बोलूँगा कि वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग प्री वर्कआउट्स में अपना बहुत सारा पैसा बर्बाद कर देते हैं, उसकी जगह आप ये स्टैंडर्ड कॉफ़ी यूज़ कर सकते हैं। इसका एक पैकेट मेरे को दस रुपये का पड़ा। ये पैकेट पाँच दिन तक चल जाता है। आप इसकी जगह दो रुपये वाला पैकेट भी ले सकते हो और उसको वन टाइम में कंज्यूम कर सकते हो। इसकी एक सर्विंग आपको दो रुपये की पड़ती है। वहीं अगर आप प्री वर्कआउट्स लोगे तो उसमें आपको पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने होंगे, जो बिल्कुल बेकार है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि ये नेसेसरी है, बस यही है कि अगर आप इसको जिम से पहले लोगे तो जिम के अंदर आपकी परफॉर्मेंस थोड़ी सी इंक्रीज़ हो जाएगी। तो ये थे मेरे टॉप थ्री सप्लीमेंट्स जो मैं आपको रिकमेंड करूँगा। इन तीनों सप्लीमेंट्स को मिलाकर जो मंथली कॉस्ट पड़ती है वो लगभग तेरह सौ रुपये के आसपास होती है और मुझे लगता है कि आप इस कॉस्ट को आसानी से अफोर्ड कर सकते हो अगर आप अपना पैसा फालतू की चीज़ों में वेस्ट ना करो तो। एक और बात जो मैं आपसे बोलना चाहूँगा वो ये है कि आपको सप्लीमेंट्स पर ही डिपेंड नहीं रहना है, आपको अपनी डाइट पर फोकस करना है। बॉडी बिल्डिंग के अंदर डाइट सबसे मेन होती है। अगर आप क्लीन और प्रॉपर डाइट लेते हो और ढंग से रेस्ट करते हो और प्रॉपर ट्रेन करते हो तो मैं वादा करता हूँ कि आपको रिजल्ट्स काफ़ी जल्दी दिखने लगेंगे। अब इसी के साथ आज की वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो और मेरी इस फिटनेस जर्नी में मुझे सपोर्ट कर सकते हो। अब लास्ट में एक और बात, अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके किसी फ्रेंड को देखनी चाहिए तो उसको शेयर ज़रूर करना। अब मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.